अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा Masala Mutton Pulao, yakhni pulao कहिए, सिर्फ पुलाव कहिए, बहुत ही बढ़िया झटपट घर पर आसानी से बनता है और बहुत ही डिलीशियस बनता है। और थोड़ी-थोड़ी है ना आपको ये जब बनाएंगे और खाएंगे ना, मैंने मुरादाबाद की बिरयानी खाई है, बिरा-, बिरयानी पुलाव, तो उसके जैसा बहुत थोड़ा बहुत सिमिलर टेस्ट लगेगा, लेकिन उससे ज़्यादा फ्लेवरफुल लगती है डेफिनेटली। इसे आप गोल्डन पुलाव भी कह सकते हैं। और चलिए बनाते हैं बढ़िया सी रेसिपी, साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पुलाव बनाते हैं आज का। चलिए, मैंने इस yakhni pulao के लिए तकरीबन 600 ग्राम गोश्त लिया है और 500 ग्राम बासमती चावल लिए, बट आप चाहें तो इक्वल रख सकते हैं, जैसे कि 500 ग्राम गोश्त और 500 ग्राम चावल। अब यहाँ पर मैंने तकरीबन 600 ग्राम गोश्त लिया है, चर्बी निकाल लिए, 2-3 पानी से धो के भगोने के अंदर डाल दीजिए। यहाँ मैं आपको गरम मसाले बता देती हूँ। एक छोटे चाय का चम्मच काला जीरा है, 2 बादियान है, एक डांडी दालचीनी की, 7-8, अ, लौंग और 7-8 हरी इलायची। इसे साइड पर रखते हैं, हम आगे इसका इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले आप चाहें तो पतीली में बना सकते हैं, मैं आपको बताती जाऊंगी पतीली में आपको करना कैसे, लेकिन प्रोसीजर ये सेम ही है। तो आप सबसे पहले चाहें तो ये ले लीजिए कुकर मेरी तरह, या फिर पतीली के अंदर तेल डाल दीजिए। तेल अच्छा गर्म हो जाए। यहाँ 2 मैंने मीडियम प्याज ली है, इसे बारीक बारीक स्लाइस करके काट कर डाल रही हूँ मैं प्याज को, और इसे बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। हमने तब तक फ्राई करना है जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। ज़्यादा डार्क मत कीजिएगा, लाइट गोल्डन ब्राउन तक ही फ्राई कीजिएगा। चलिए लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई है। मैं आधी प्याज को निकाल कर साइड पर रख देती हूँ। थोड़ा सा ड्रेन कर लीजिए, तेल एक्सेसिव निकल जाए। चूल्हा मैंने स्लो कर दिया है और आपको भी पता है बाहर निकालते हैं तो थोड़ा पकने का प्रोसीजर उसका चलता रहता है, नहीं तो ज़्यादा डार्क हो जाएगी ना, इसलिए मैंने उसको निकाल लिया। सारे गरम मसाले डाल दीजिए और इन्हें तेल में तड़तड़ा जाने दीजिए। जब तड़तड़ा जाए तो बाकी का गोश्त जो हमने साइड पर रखा है धोया हुआ वो डालकर इसे तकरीबन 8 से 9 मिनट तक बार बार चलाते हुए मीडियम आंच पर फ्राई कर लीजिए। साइड बाय साइड मैं आपको दूसरी प्रिपरेशन भी बता देती हूँ, ये फ्राई भी करते जाइएगा। अच्छा, ये है 2 छोटे चाय के चम्मच सौंफ, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्च, 1/4 छोटा टुकड़ा जायफल का, 1 टुकड़ा जावित्री का, 1 टेबलस्पून साबुत धनिया। एक्चुअली ये जो धनिया है मेरे पास भुना और दरदरा कूटा हुआ है, आप साबुत धनिया भी ले सकते हैं, आप चाहे तो भूनकर भी धनिया ले सकते हैं। और 2 तेज पत्ता है। इन्हें एक मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिए और बहुत अच्छा बिना पानी डाले पाउडर कर लीजिए। और ये हमारा पुलाव, ये जो पुलाव का मसाला है ये रेडी हो गया है। इसे हम अभी साइड पर रख देते हैं।
चलिए आठ से नौ मिनट तक बढ़िया सा मैंने तेल के अंदर मीडियम आंच पर भून लिया है। बीच बीच में मैं चला रही थी इसे, आप देख सकते हैं नीचे लगना भी नहीं चालू हुआ है। और आप देख सकते हैं हल्का हल्का ये जो इसके ऊपर कलर भी आना गोल्डन शुरू हो गया है हमारे गोश्त के ऊपर, इसी के लिए तो इसका नाम पड़ा है गोल्डन पुलाव। चलिए अब ये हो चुके हैं आठ से नौ मिनट। यहाँ पर मैं डाल देती हूँ सबसे पहले अदरक लहसुन का पेस्ट डेढ़ टेबल स्पून और इसे भी डालकर मीडियम आंच पर दो तीन मिनट तक बार बार चलाते हुए भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक अदरक लहसुन के पेस्ट के कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती तब तक। जब अदरक लहसुन का पेस्ट भून जाए तो अब डाल दीजिए चार टेबलस्पून गाढ़ी दही। ये रूम टेम्परेचर वाली दही है और ना ही खट्टी है ना ही मीठी है। एक मैंने मीडियम साइज के टमाटर को ना गोल गोल पहिए की शेप में काट लिया था, ये भी मैं डाल देती हूँ। अब यहाँ पर हरी मिर्चियाँ आपने जितनी डालनी है आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने पाँच छः ऐसी मोटी मोटी काट कर डाली है। और थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और वो जो सबसे पहले हमने मसाला पीस के रखा था ना, जो ड्राई मसाला था पुलाव का, वो भी डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर कर इसे तीन चार मिनट तक मीडियम आंच पर भून लीजिए। जब तीन चार मिनट हो जाए और तेल छूटने लगे, अब डाल दीजिए पानी। तो तकरीबन मैं यहाँ साढ़े तीन कप पानी डाल रही हूँ। अब आप पूछेंगे कैसे, तो आधा कप मैं इसका गोश्त के हिसाब का डाल रही हूँ कि वो गल जाए, और बाकी का जो तीन कप है वो मैं चावलों के भाग का अभी ही डाल देती हूँ, क्योंकि मेरे चावल है ढाई कप। अब आप समझ रहे हो ना। अब मैं कुकर में बना रही हूँ, इसका ढक्कन लगा दीजिए और फास्ट आंच पर सीटी खिला लीजिए। जब फास्ट आंच हो जाए तो स्लो आंच करके इसे दस मिनट तक स्लो आंच पर रहने दीजिए। जब दस मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद। ये तो मैंने कुकर की बात की। अगर आप फर्ज करो पतीली में बना रहे हो तो आप साढ़े तीन के बजाय आधा कप एक्स्ट्रा बढ़ा दीजिएगा पतीली के हिसाब से, तो चार कप पानी डालिएगा और उसमें भी आप ढक कर इसे तकरीबन पौना घंटे तक पकने रख दीजिए, या तब तक पकाएं जब तक आपका गोश्त नहीं गल जाता। पौना घंटे के अंदर तो आराम से आधे पौने घंटे में पक जाएगा। जब प्रेशर बहुत अच्छे से निकल जाए तो खोलकर गोश्त को चेक कर लीजिए। वैसे मेरा ये, ये जो गोश्त था मटन बहुत ही कौला था और बहुत ही छोटे-छोटे पीसेस थे, ज़्यादा बड़े नहीं थे, तो जल्दी गल गया है। अच्छा, अब आप चाहें तो वन पॉट मील बना सकते हैं, इसी पतीली के अंदर आप आगे का प्रोसीजर कर सकते हैं, बट मैं पतीली चेंज कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी सी ये वाली पतीली जमती है। अब मैं यहाँ गोश्त क्यों निकाल रही हूँ, ज़रूरत नहीं है, बट मैं आपको बताने के लिए निकाल के दिखा रही हूँ कि हमें पानी यानी कि स्टॉक यानी कि यखनी कितनी मिली। तो ये देखिए, एक कप, दो कप, तीन कप और चार कप हमें पूरी तरीके से पानी मिला है यखनी का। ये मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने ये दोनों को सेपरेट किया था, आप मत कीजिएगा, डायरेक्टली इसका चूल्हा चालू कर दीजिए। और यहाँ पर मैंने चावल लिए हैं तकरीबन 500 ग्राम, दो तीन पानी से धो के आधे घंटे पहले इसे मैंने भिगाने रख दिया था। बासमती चावल है ये, और मैंने इसे ना एक ही कप से मापा था और वही कप से मैंने सारे पानी का मेजरमेंट्स भी डाला है, तो आप भी एक ही कप या ग्लास रखिएगा। हाँ, अब इसके अंदर डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार, मैं हमेशा मेरे हिसाब से डालती हूँ, आप आपके हिसाब से चावलों के भाग का पानी डाल दीजिए। मैं यहाँ थोड़े से मटन के पीसेस निकाल रही हूँ, थोड़े से प्रेजेंटेशन के लिए निकाल रही हूँ, तो आप मत निकालिएगा। अच्छा, इसमें उबाल आ जाने दीजिए। उबाल आ जाता है तो ये जो चावल है इसे नितार कर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर सारे चावलों को डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट पर ही रहने दीजिएगा। अब इसे फास्ट आंच पर बढ़िया से पकने दीजिए। मेरी वो साइड का जो चूल्हा था वो थोड़ा सा पता नहीं क्या खराब हो गया है क्या है, बहुत स्लो चल रहा है, तो मुझे शिफ्ट करना पड़ा। तो अब इसको मैं तब तक पका रही हूँ जब तक ये जो चावलों के पानी है ना वो all the most dry out नहीं हो जाता। जब all the most dry out हो जाए तो अब हम इसके अंदर डाल देते हैं मुट्ठी भर के बारीक कटा हुआ हरा धनिया यानी कि कोथमीर। अच्छा, आप जब नमक डाल रहे हैं ना चावलों के भाग का, तभी ही डालकर उसे मिक्स कर लीजिएगा, चला लीजिएगा। मैंने अभी डाला है और अच्छे से आप देख सकते हैं अच्छा सा ऑल द मोस्ट पानी ड्राई आउट हो चुका है। तो मैं फिर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ, इसकी खुशबू बढ़िया से आएगी, फ्लेवर में मज़ा आएगा। और यहाँ पर चूल्हा स्लो कर दीजिए और उसके बाद ये जो साइड पर हमने बिरिस्ता रखा था वो सारा डाल दीजिए। अब ये मैंने मटन पीसेस मैंने आपसे कहे थे प्रेजेंटेशन के लिए मैंने निकाले हैं, वो मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ। आपने तो नहीं निकाला होगा तो ये स्टेप आपके लिए नहीं है। अच्छा, अब यहाँ हरी मिर्चियाँ इस तरीके से तीन चार स्लिट मारकर लगा दीजिए, ढक दीजिए, स्लो आंच करके इसे उसके ऊपर कुछ वजन रख दीजिए और तकरीबन दस बारह मिनट तक दम पर पकने दीजिए। अब मेरी पतीली जो है वो पतली, अगर आपकी मोटी पतीली हो तो एज it is रहने दीजिए। अब मेरी पतीली मोटी तो है नहीं, तो मैंने क्या किया, पाँच मिनट तवे को ना फास्ट आंच पर अच्छा गर्म कर लिया। अच्छा गर्म हो गया तो मैंने नीचे पहले तवा रखा, उसके ऊपर ये पतीली रखी, उसके ऊपर वजन का कुछ रखा और स्लो आंच पर दम पर दस मिनट के लिए पकने रहने दिया। चलिए दस ग्यारह मिनट हो चुके हैं। मैं आपको सिर्फ ये बता देती हूँ कि मैं नीचे से मैंने चूल्हा बंद कर दिया और नीचे जो तवा था उसे भी हटा दिया और मैं सिर्फ खोल कर बता देती हूँ। ये देखिए बढ़िया सी भाप फूटी है ना। अब इसे एज it is बिना चूल्हा चालू करे हुए मैं इसे पंद्रह मिनट रहने देती हूँ। तो ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, मैंने खोल लिया। दस पंद्रह मिनट एज it is रहने दीजिएगा, सो that है ना ये जो चावल है ना टूटते नहीं है। दस पंद्रह मिनट के बाद कर उसको खोल कर सर्व कर लीजिए। तो ये बन गया हमारा बढ़िया सा मजेदार से Masala Mutton Pulao यखनी कहिए या गोल्डन पुलाव कहिए, बढ़िया सा आप इसे कचुम्बर वगैरह के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अब मेरा जो मटन का जो पीसेस थे वो छोटे भी हैं और आप देख सकते हैं कि बहुत ही फ्रेश गोश्त था हमारा, तो उस हिसाब से है ना दस मिनट के अंदर स्लो पर रखा तो बहुत अच्छे से हो गया। अब आपका गोश्त के ऊपर डिपेंड होगा कि आपने दस मिनट रखना है या बारह या तेरह मिनट रखना है, वो आप चेक कर सकते हैं। अच्छा, पतीली के अंदर अगर आप बनाते हैं तो आधे पौने घंटे के दरमियान में तो पक जाएगा, तो एक दो बार बीच में चेक कर लीजिएगा आप, तब तो खोलकर चेक कर सकते हैं गोश्त को। गोश्त गल गया हो तो आप उस समय चेक कर लीजिएगा आधे घंटे के बाद।
अगर आपका दो कप या दो ग्लास चावल है तो आप उस हिसाब से तीन ग्लास पानी डालिएगा। आप ग्लास एक ही रखिएगा, नापने का भी हो और वो जो पानी जो डाल रहे हैं उसका भी। तो चलिए, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक लगा दीजिए इसके ऊपर। और अगर उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो की लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप मेरी ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।